Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education from class K to class twelfth. जी हाँ, सही सुना आपने, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की कराई जाती है आपको कंप्लीट एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड। तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब, जहां पर आपको CBSE बोर्ड से लेकर अदर स्टेट बोर्ड जैसे कि UP board, MP board, Bihar board जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। यहां तक कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी यहां पर सॉल्व कराए जाते हैं। ई बुक्स एंड E-Notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है हशमीत कौर एंड मैं हूं आपकी मैथ्स फैकल्टी। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे chapter 12, जिसका नाम क्या है, factorisation. उसका कौन सा topic, factors of the form. मतलब ये भी एक आइडेंटिटी दे के रखी है जिसमें हम फैक्टर्स किस फॉर्म में निकालेंगे, bracket open x plus a bracket close and again bracket open x plus b, मतलब x plus a multiply by x plus b form में हम क्या निकालने वाले हैं, फैक्टर्स निकालने वाले हैं, ठीक है। साथ ही में हम क्या करेंगे, NCERT examples 9 to 12 यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन इससे प्रीवियस वीडियो में हमने क्या देखा था, हमने तीन आइडेंटिटीज़ देखी थी जिसके थ्रू हम क्या कर रहे थे, factorisation कर रहे थे, क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे थे एंड साथ ही में वहाँ पर भी हमने NCERT के एग्जाम्पल सॉल्व किए थे। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, सबसे पहले जाके आपको वो वीडियो देखनी है, उस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर करना है एंड then फिर आना है इस वीडियो पर, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखें हमें क्या दे के रखा है, x plus a multiply by x plus b is equal to x square plus bracket open a plus b bracket close multiply by x plus a b, ठीक है। तो ये कहाँ से आया, ये क्या है, ये आइडेंटिटी दे के रखी है जिसमें, जिसे सॉल्व करने पर हमें आंसर ये मिल रहा है, ठीक है। तो ये सॉल्व कैसे किया गया है, बहुत ईजी है। क्या करना है हमें, देखे क्या रखा हुआ है, x plus a and x plus b, multiply करना है दोनों को। तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले x का मल्टीप्लिकेशन x प्लस बी से होगा, फिर उसके बाद a का मल्टीप्लिकेशन x प्लस बी से होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे x multiply by x plus b and then उसके बाद plus a multiply by x plus b, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पर x का मल्टीप्लिकेशन x से भी होगा, x का मल्टीप्लिकेशन b से भी होगा एंड यहाँ पर a का मल्टीप्लिकेशन a से भी, x से भी होगा एंड a का मल्टीप्लिकेशन b से भी होने वाला है, ठीक है। आया समझ में? तो जब हम x को x से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, एक्स स्क्वायर। फिर x को b से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, bx, ठीक है, एंड बीच में लग जाएगा प्लस का साइन, ठीक है। देन उसके बाद a को x से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, ax, एंड बीच में लग जाएगा प्लस का साइन। देन a को b से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, ए बी, एंड बीच में क्या लग जाएगा, प्लस का साइन लग जाएगा, ठीक है। इतना आया समझ में?
चलिए तो यहाँ पर हम x square as it is लिख देंगे। अब अगर हम b x and a x को देखें, दोनों में क्या कॉमन दिख रहा है, x कॉमन दिख रहा है, तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं, a प्लस बी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल लिख सकते हैं। b प्लस ए लिखो। अभी हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले तो हम x कॉमन निकाल देंगे। क्या करेंगे हम, x कॉमन निकाल देंगे। आगे साइड कॉमन निकालो या पीछे साइड कॉमन निकालो, आपकी मर्जी, ठीक है। x को बाहर निकाल लिया हमने, तो यहाँ पर क्या बच रहा है, b प्लस ए बच रहा है एंड ब्रैकेट क्लोज, प्लस यहाँ पे a भी बच रहा है, ठीक है। इतना आ गया समझ में। चलिए तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं, x square plus a plus b जो कि ब्रैकेट में लिख रहे हैं, एंड x को हमने इस साइड लिख दिया प्लस ए बी। तो अगर आप ध्यान से देखो, ये जो हमें मिला है वो एग्जैक्टली यही मिला है। ये जो एक्सप्रेशन हमें मिल रहा है वो एग्जैक्टली इस एक्सप्रेशन से मैच कर रहा है कि नहीं, बिल्कुल कर रहा है। इसका मतलब क्या है, जब हम इसे सॉल्व करेंगे, ओपन करेंगे, तो अल्टीमेटली आंसर हमें यही मिलने वाला है, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब आपको आया समझ में ये कहाँ से आया है, तो जल्दी से आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या देके रखा है, example nine, factorise x square plus five x plus six. हमें क्या करना है, इस एक्सप्रेशन को फैक्टराइज करना है, वो भी कैसे, जो आइडेंटिटी हमने देखी है उसी का यूज़ करके उसी फॉर्म में हमें फैक्टराइज करना है, ठीक है। आ गया समझ में। उस, उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे क्या है, सिक्स, एंड यहाँ पर देखेंगे कौन सा नंबर है, नंबर तो है नहीं, वेरिएबल देके रखा है, तो यहाँ पर कुछ नहीं है, तो हम क्या मानेंगे, यहाँ पर क्या है, वन देके रखा है। सिक्स का मल्टीप्लिकेशन किससे कर देंगे, वन से कर देंगे, तो सिक्स वन से कितना होता है, सिक्स होता है। तो अब हम क्या करेंगे, सिक्स का निकालेंगे प्राइम factorisation, तो टू थ्री ज़ा कितना होता है, सिक्स होता है, एंड देन उसके बाद थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। आ गया समझ में, इतना आया समझ में। चलिए अब हम क्या करेंगे, अब हमें ऐसे नंबर्स देखने हैं, यहाँ पर जो फैक्टर्स निकलेंगे ना, एक फैक्टर क्या निकला है टू और एक फैक्टर निकला है थ्री, ठीक है। हमें ऐसे नंबर्स चाहिए, ऐसे हमें नंबर्स को लेना है कि जब हम ऐड या सब्ट्रैक्ट करें ना, तो हमें ये बीच वाला नंबर मिल जाए, जो कि क्या है, जो कि है फाइव एक्स, ठीक है। Six multiply by x square करेंगे या फिर हम बोले सिक्स मल्टीप्लाई बाय वन किया हमने तो आंसर तो सिक्स ही आया है वैसे, है ना। देन उसके बाद यहाँ पर हमें फैक्टर्स मिल रहे हैं टू, यहाँ पे हमें फैक्टर्स मिल रहे हैं थ्री, तो टू प्लस थ्री करेंगे आंसर क्या आता है, फाइव आता है कि नहीं, आता है कि नहीं, बिल्कुल आता है। एंड यहाँ पर भी क्या है, यहाँ पर भी हमें फाइव एक्स दिख रहा है, है ना, दिख रहा है कि नहीं, बिल्कुल दिख रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम एक्स स्क्वायर को तो एज इट इज़ लिख देंगे, हम क्या करने वाले हैं, एक्स स्क्वायर को एज इट इज़ लिखने वाले हैं, साथ ही में बीच में प्लस का साइन है, यहाँ पर भी लग जाएगा प्लस का साइन, ठीक है। एंड हमने क्या किया, जब हमने सिक्स के फैक्टर्स निकाले तो हमें टू एंड थ्री मिला, लेकिन हमें ये भी दिख रहा है कि टू प्लस थ्री मतलब इन फैक्टर्स को जब हम ऐड कर रहे हैं हमें फाइव मिल रहा है, जो कि बीच वाले फाइव से मैच हो रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर टू एंड थ्री का इस्तेमाल करेंगे, मतलब प्लस टू एक्स लिखेंगे, प्लस थ्री एक्स यहाँ पर लिख देंगे एंड प्लस सिक्स तो यहाँ पर है ही, ठीक है। आ गया समझ में। एक्स हम और लगा देंगे यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पे एक्स भी लेके रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने फैक्टर्स वही लिए हैं जो सिक्स के फैक्टर्स निकले हैं, वही नंबर्स लिए हैं हमने। तो यहाँ पर टू एक्स आ गया, यहाँ पर थ्री एक्स आ गया, two x plus three x करेंगे, अल्टीमेटली आंसर क्या आएगा, अल्टीमेटली आंसर हमारा फाइव एक्स ही आएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, <clears throat> अब हम इस एक्सप्रेशन को ग्रुप में डिवाइड कर देंगे, एक ये ग्रुप हो गया, एक ये ग्रुप हो गया, ठीक है। सबसे पहला ग्रुप अगर हम देखें तो हमें यहाँ पे क्या दिख रहा है कि दोनों में ही x कॉमन है, तो x को हम बाहर लिख देंगे, ठीक है। फिर ब्रैकेट ओपन, x को एक x को हमने बाहर लिखा तो अभी एक x और भी बच रहा है तो यहाँ पर वो लिख देंगे, बीच में प्लस का साइन। इस x को हमने बाहर लिख दिया लेकिन यहाँ पे टू बच रहा है तो यहाँ पर टू लिख देंगे, ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। इतना आया समझ में। अब दूसरा ग्रुप देख लेते हैं। दूसरे ग्रुप में हमें क्या दिख रहा है, three x plus three, three x plus six, ठीक है। सिक्स की बात करें तो हमें पता है टू मल्टीप्लाई बाय थ्री कितना होता है, सिक्स होता है, मतलब दोनों में थ्री तो कॉमन आ रहा है ना, तो हम क्या करेंगे, प्लस थ्री को बाहर ले लेंगे, ठीक है। कॉमन ले लिया, बाहर ले लिया, तो जैसे हमने बाहर लिया तो यहाँ पर क्या बच रहा है, यहाँ पर एक्स बच रहा है। थ्री को अगर हम बाहर निकाल रहे हैं तो यहाँ पर एक्स बचेगा, बीच में है प्लस का साइन, ठीक है। यहाँ पर सिक्स है, सिक्स कैसे आता है, टू मल्टीप्लाई बाय थ्री सिक्स आता है, थ्री को हमने बाहर ले लिया तो यहाँ पर क्या बच रहा है, यहाँ पर टू बच रहा है। आ गया समझ में। तो यहाँ पर हम क्या देख पा रहे हैं, यहाँ पर x plus two and x plus two हमें क्या मिल गया है, कॉमन मिल गया है। तो अब हम x प्लस टू को क्या कर देंगे, x प्लस टू को हम बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, x प्लस टू को बाहर निकाल लिया, देन यहाँ पर क्या बच रहा है x एंड यहाँ पर क्या बच रहा है प्लस थ्री। तो हमारा आंसर क्या आ रहा है, x plus two multiply by x plus three, ठीक है। तो ये किस फॉर्म में है, हमने अभी आइडेंटिटी क्या पढ़ी थी, हमने आइडेंटिटी पढ़ी थी x plus a multiply by x plus b. तो अगर आप ध्यान से देखें यहाँ पर अगर हम a को मान लें टू और b को मान लें थ्री, तो सेम वही बन रहा है, x plus a multiply by x plus b, वही तो आइडेंटिटी यहाँ पे आ, मतलब यही यहाँ पर वही तो आइडेंटिटी क्रिएट हो रही है जो जस्ट अभी हमने पढ़ा है, ठीक है। आया समझ में। तो हमने कहीं ना कहीं उसी फॉर्म में किया है, इस आइडेंटिटी का ही यूज़ किया है, ठीक है। आ गया समझ में। चलिए आ गया है तो जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए।
कर लिया आपने नोट डाउन। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> नेक्स्ट हमें क्या देके रखा है, एग्जाम्पल टेन। एग्जाम्पल टेन सॉल्व करने से पहले सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो समझ में आ रही है तो इस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर कर देना है, ठीक है। अब हमें क्या देके रखा है, y square minus seven y plus twelve, ठीक है। यहाँ पर क्या दिख रहा है हमें, ट्वेल्व दिख रहा है। इनको भी क्या करना है, फाइंड द फैक्टर्स, और मतलब फैक्टर्स निकालना है, फैक्टराइज करना है, ठीक है। यहाँ पर हमें ट्वेल्व दिख रहा है, यहाँ पर कोई नंबर है नहीं, तो हम यहाँ पे वन मानेंगे, तो मल्टीप्लाई कर देंगे, ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय वन करेंगे, अल्टीमेटली आंसर क्या आने वाला है, ट्वेल्व ही आएगा, ठीक है। तो ट्वेल्व के जब हम फैक्टर्स निकाल रहे हैं, ट्वेल्व के जब हम फैक्टर्स निकाल रहे हैं तो आंसर क्या आएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। तो ये हमने क्या किए, फैक्टर्स निकाल लिए। चलिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमने फैक्टर्स तो निकाल लिए हैं, लेकिन अब हमें देखना है बीच का नंबर। अब हमें क्या देखना है, बीच का नंबर देखना है, ठीक है। तो यहाँ पर फैक्टर्स क्या निकले हैं, टू, टू एंड थ्री निकले हैं, ठीक है। आ गया समझ में। तो यहाँ पर हम सेवन कैसे लेकर आ सकते हैं, हमें ये दिम-, ये दिमाग लगाना है कि हम यहाँ पर सेवन कैसे लेकर आए। क्या two plus two plus three करेंगे तब आएगा सेवन, आएगा क्या? पहली बात तो प्लस नहीं करना है, हमें सिर्फ दो नंबर चाहिए रहते हैं यहाँ पर, क्योंकि हम दो नंबर से ही स्प्लिट करते हैं। जैसे कि प्रीवियस क्वेश्चन में हमने क्या किया था, two x plus three x किया था, जिसमें हमें सिर्फ दो ही नंबर लेने थे, ठीक है। तो यहाँ पर तो तीन नंबर दे के रखे, तो हमें क्या करना है, हमें ऐसे अरेंज करना है कि अल्टीमेटली हमें दो नंबर मिले। कैसे, हम क्या कर सकते हैं, टू मल्टीप्लाई बाय टू कर सकते हैं, है तो ये फैक्टर्स ही ना, two multiply by two multiply by three करके ही ट्वेल्व आएगा, ठीक है। तो अब हमें सिर्फ दो नंबर चाहिए, तीन नंबर का इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ दो नंबर का इस्तेमाल करना है। तो हम क्या करेंगे, टू टू ज़ा फोर लिख देंगे एंड यहाँ पर क्या बच रहा है, थ्री बच रहा है, ठीक है। तो क्या हम नंबर फोर एंड नंबर थ्री का इस्तेमाल करके सेवन लेकर आ सकते हैं? बिल्कुल लेकर आ सकते हैं। कैसे, फोर प्लस थ्री करेंगे, आंसर क्या आएगा, सेवन आएगा, ठीक है। ये तो हमें समझ आ रहा है, लेकिन गड़बड़ ये हो रही है कि यहाँ पर प्लस सेवन नहीं, यहाँ पर माइनस सेवन है। तो माइनस सेवन कैसे लेकर आएंगे? आपने अगर इंटीजर्स चैप्टर अच्छे से पढ़ा है तो आपको समझ में आ रहा होगा माइनस सेवन कैसे आएगा। अगर हम माइनस फोर माइनस थ्री कर दें तो अल्टीमेटली आंसर तो माइनस सेवन आएगा ना। तो हम minus four and minus three लेकर चल सकते हैं, बिल्कुल चल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम वाई स्क्वायर को एज इट इज़ लिख देंगे, साथ ही में minus four x, sorry minus four y, यहाँ पर क्या है, y है ना, यहाँ पर भी y है, तो y का यूज़ करेंगे, minus four y minus three y, इन्हीं नंबर्स का यूज़ किया है हमने, और कोई नंबर्स नहीं यूज़ कर रहे, जो ट्वेल्व के फैक्टर्स में आ रहे हैं उन्हीं नंबर्स का हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। आ गया समझ में। तीन का यूज़ नहीं कर सकते थे तो हमने ऐसे अरेंज किया कि दो को मल्टीप्लाई कर दिया एंड यहाँ पर थ्री बचा अकेला, तो अल्टीमेटली फोर एंड थ्री को मल्टीप्लाई करके तो ट्वेल्व ही आएगा। हमें ऐसे नंबर्स लेने होते हैं जिनको मल्टीप्लाई करके ये मिले एंड जिनको ऐड या सब्ट्रैक्ट करके हमें बीच का नंबर मिले, हमें ऐसे अरेंज करना होता है। तो फोर मल्टीप्लाई बाय थ्री कर रहे हैं तब भी ट्वेल्व आ रहा है, फोर प्लस थ्री कर रहे हैं तब हमें बीच का सेवन मिल रहा है, ठीक है। प्लस नहीं करना है, माइनस का साइन चाहिए तो minus four multiply by minus three कर देंगे, और अगर minus four multiply by minus three करते हैं तब भी आंसर क्या आ रहा है, ट्वेल्व ही आ रहा है। आ गया समझ में? चलिए, एंड यहाँ पर क्या बच रहा है, प्लस ट्वेल्व बच रहा है। अब हम क्या करेंगे, ग्रुप में डिवाइड कर देंगे, एक ये ग्रुप ले लेंगे और एक ये ग्रुप ले लेंगे, ठीक है, जैसे कि प्रीवियस क्वेश्चन में किया, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पर दोनों में ही y कॉमन है, तो हम y को बाहर निकाल लेंगे। Y को बाहर निकाला तो यहाँ पे y स्क्वायर है, अभी भी एक y बच रहा है, यहाँ पर माइनस आएगा, यहाँ पर फोर बच रहा है क्योंकि y को तो बाहर निकाल लिया, ठीक है। इतना आ गया समझ में। चलिए अब यहाँ पर थ्री वाई है, यहाँ पर ट्वेल्व है। ट्वेल्व कैसे आया, ट्वेल्व कैसे आया, फोर मल्टीप्लाई बाय थ्री करेंगे ट्वेल्व आएगा, मतलब दोनों में थ्री तो हमें कॉमन मिल रहा है ना, तो हम क्या करेंगे, थ्री को बाहर निकालेंगे। लेकिन डाउट ये आ रहा है कि प्लस थ्री बाहर निकालें या माइनस थ्री, क्योंकि यहाँ पर प्लस का भी साइन है माइनस का भी साइन है, ठीक है। तो पहले हम प्लस का प्लस का थ्री बाहर निकाल लेते हैं। अगर हम प्लस का थ्री बाहर निकाल रहे हैं तो यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर वाई तो बचेगा एंड साथ में माइनस का साइन भी बच रहा है, बच रहा है कि नहीं, बिल्कुल बच रहा है। एंड यहाँ पर आ जाएगा प्लस का साइन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व होता है तो अभी फोर भी बच रहा है, ठीक है, आ गया समझ में। लेकिन अगर हम ध्यान से देखें यहाँ पर क्या आया है, वाई माइनस फोर, यहाँ पर क्या आया है माइनस वाई प्लस फोर, क्या दोनों सिमिलर मिल रहे हैं, नहीं मिल रहे हैं। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर हमें प्लस का साइन नहीं, हमें माइनस का साइन बाहर निकालना था, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, माइनस थ्री को बाहर निकालेंगे। जैसे ही माइनस थ्री को बाहर निकालेंगे तो मैंने आपको क्या बताया था, अगर माइनस का साइन हम कॉमन निकाल रहे हैं, बाहर निकाल रहे हैं, तो साइन चेंज हो जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर y बच रहा है एंड यहाँ पर माइनस का साइन है तो हम पॉजिटिव ही रहने देंगे। यहाँ पर फोर बच रहा है, यहाँ पर पॉजिटिव का साइन है तो हम नेगेटिव का लगा देंगे, साइन चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या मिल गया, y माइनस फोर, यहाँ पर भी क्या मिल गया है, y माइनस फोर। तो हम क्या करेंगे, y माइनस फोर को कॉमन लिख लेंगे, बाहर लिख लेंगे, तो बच क्या रहा है, y माइनस थ्री बच रहा है, ठीक है। आ गया समझ में। तो ध्यान से देखें यहाँ पर भी क्या आइडेंटिटी लग रही है, x plus a and x minus sorry x plus b वाली ही आइडेंटिटी लग रही है, जिसमें जो a है वो क्या है, a है माइनस फोर और जो b है वो क्या है, b है माइनस थ्री, ठीक है। एंड x x क्या है, उसकी वैल्यू, x की वैल्यू क्या है, x की वैल्यू यहाँ पे y लिखी हुई है, ठीक है। आ गया समझ में। तो यही आइडेंटिटी का यहाँ पर यूज हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये नहीं सोचना है कि x minus a and x minus b वाली आइडेंटिटी कुछ लगी है, प्लस की ही आइडेंटिटी लगी है, ठीक है। आगे समझ में, क्योंकि अगर हम सॉल्व करेंगे ना, x की जगह y की वैल्यू डालेंगे, बीच में प्लस का साइन, a की जगह अगर हम माइनस फोर लिखते हैं, ठीक है, तो अल्टीमेटली आंसर क्या आएगा, plus minus minus y minus four ही आ रहा है, ठीक है। आ गया समझ में। तो डायरेक्टली हम क्या बोल सकते हैं कि x plus a multiply by x plus b की आइडेंटिटी यहाँ पे यूज हो रही है, ठीक है। आ गया समझ में आया है तो आप यहाँ पे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है एग्जाम्पल 11। एग्जाम्पल 11 क्या है, obtain the factors of z square minus four z minus twelve. मतलब यहाँ पर भी हमें क्या करना है, इस एक्सप्रेशन को फैक्टराइज करना है। सबसे पहले यहाँ पर हम देखें तो क्या देके रखा है, 12, एंड यहाँ पर कोई नंबर नहीं है, हम क्या मानेंगे, 1 मानेंगे, तो 1 मल्टीप्लाई बाय 12 अल्टीमेटली क्या होता है, 12 ही होता है, ठीक है। इतना आया समझ में। तो 12 के अगर हम फैक्टर्स निकालें तो क्या क्या आएंगे, 2, 2 एंड 3, यही फैक्टर्स आएंगे, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें ऐसे नंबर्स का यूज़ करना है, ऐसे दो नंबर्स का यूज़ करना है जिसको मल्टीप्लाई करके 12 आए या माइनस ट्वेल्व आए, क्योंकि यहाँ पर तो देके रखा है माइनस ट्वेल्व, ठीक है। मल्टीप्लाई करके माइनस ट्वेल्व आए एंड प्लस या माइनस करके क्या आ जाए, माइनस फोर जेड आ जाए, ठीक है। तो अगर हम देखें यहाँ पर, अगर हम ले लें टू एंड टू को, टू मल्टीप्लाई बाय टू कितना होगा, फोर, एंड यहाँ पर अगर हम ले लें थ्री को, ठीक है, फोर एंड थ्री नंबर ले लें तो प्लस करेंगे, आंसर क्या आएगा, सेवन। क्या यहाँ पे सेवन है, बिल्कुल नहीं है। और अगर हम माइनस फोर माइनस थ्री कर रहे हैं तब क्या आ रहा है, माइनस सेवन। क्या यहाँ पे माइनस सेवन है, वो भी नहीं है। और अगर हम फोर माइनस थ्री कर रहे हैं तब क्या आ रहा है, वन। तो मतलब कुछ भी कर लें हमें यहाँ पर माइनस फोर तो मिल ही नहीं रहा, फोर भी नहीं मिल रहा तो माइनस फोर क्या ही मिलेगा। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, अब हमें थोड़ा चेंज करना पड़ेगा, अब हमें थोड़ा नंबर्स को चेंज करना पड़ेगा। कैसे, फैक्टर्स तो यही रहेंगे क्योंकि ट्वेल्व के फैक्टर्स तो यही रहते हैं। अब हम क्या करेंगे, टू मल्टीप्लाई बाय थ्री कर देंगे। अभी हम क्या कर रहे थे, टू मल्टीप्लाई बाय टू लेकर देख रहे थे। अब हम क्या लेकर देखेंगे, इन दो नंबर्स को लेकर देखेंगे। टू मल्टीप्लाई बाय थ्री करेंगे तो आंसर क्या आएगा, सिक्स, एंड यहाँ पर क्या है, यहाँ पर टू है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब अगर हम सिक्स माइनस टू कर दें तो आंसर क्या आ रहा है, फोर। क्या आ रहा है आंसर, फोर आ रहा है। लेकिन हमें क्या चाहिए, माइनस फोर चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, माइनस सिक्स कर देंगे एंड यहाँ पर टू को पॉजिटिव कर देंगे। तो जब हम माइनस सिक्स प्लस टू करेंगे तो माइनस प्लस तो माइनस ही होता है, सिक्स माइनस टू करेंगे फोर आएगा। फिर हम देखते हैं कौन सा नंबर बड़ा है, तो ये नंबर बड़ा है सिक्स, उसके आगे नेगेटिव साइन है तो यहाँ पर भी नेगेटिव साइन आ जाएगा। अब हमें क्या मिल रहा है, अब हमें मिल रहा है माइनस फोर, ठीक है। साथ ही में जब हम minus six multiply by two करेंगे तो सिक्स टू ज़ा twelve and minus plus minus हो जाता है, तो तब भी हमें क्या मिल रहा है, माइनस ट्वेल्व। मतलब यहाँ पर हमें माइनस ट्वेल्व भी मिल रहा है एंड साथ में माइनस फोर भी मिल रहा है, ठीक है। आ गया समझ में। तो मतलब हमें कौन से दो नंबर्स लेने हैं, हमें यहाँ पे कौन से दो नंबर्स लेने हैं, एक माइनस सिक्स और एक प्लस टू, ठीक है, आ गया समझ में। चलिए तो यहाँ पर हम z square as it is लिखेंगे, देन उसके बाद माइनस सिक्स जेड, देन उसके बाद प्लस टू जेड, देन उसके बाद माइनस ट्वेल्व, ठीक है, इतना आया समझ में। अब हम क्या करेंगे, दो ग्रुप में डिवाइड, एक ग्रुप इसे ले लेंगे, एक ग्रुप इसे ले लेंगे, ठीक है। इस ग्रुप में देखें तो z कॉमन है, z चला जाएगा बाहर, देन ब्रैकेट ओपन, यहाँ पर क्या बच रहा है, एक z अभी बच रहा है, यहाँ पर बीच में माइनस का साइन एंड यहाँ पर क्या बच रहा है, सिक्स बच रहा है, ठीक है, तो हमने वो लिख दिया। देन उसके बाद अगर हम देखें यहाँ पर क्या है टू जेड एंड यहाँ पर क्या है माइनस ट्वेल्व, ट्वेल्व कैसे आया है, minus six multiply by two करके आया है, तो टू तो यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है, कॉमन मिल रहा है, यहाँ पर भी टू, यहाँ पर भी टू मिल जाएगा, ठीक है। तो टू को बाहर निकालेंगे, प्लस टू को बाहर, तो यहाँ पर क्या बच रहा है जेड, बीच में माइनस का साइन एंड यहाँ पर क्या बच जाएगा, यहाँ पर सिक्स बच जाएगा, ठीक है, इतना आ गया समझ में। चलिए तो यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पर भी z माइनस सिक्स, यहाँ पर भी z माइनस सिक्स है, तो हम क्या करेंगे, z माइनस सिक्स को कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पर क्या बच रहा है z एंड यहाँ पर क्या बच रहा है प्लस टू, ठीक है, यहाँ पर क्या बच रहा है प्लस टू बच रहा है। इसका मतलब क्या है, फैक्टराइज करने पे हमारा आंसर क्या आ रहा है, z minus six multiply by z plus two, ठीक है। तो ये भी हमें किस फॉर्म में दिख रहा है, x plus a and x plus b form में ही दिख रहा है, ठीक है, जिसमें x की वैल्यू हम z ले लेंगे, a की वैल्यू क्या हो जाएगी, a की वैल्यू हो जाएगी माइनस सिक्स एंड b की वैल्यू क्या हो जाएगी, b की वैल्यू यहाँ पे टू हो जाएगी, और x को तो हम z ही ले रहे हैं दोनों केस में, ठीक है, आ गया समझ में। तो यहाँ पर फैक्टराइज करने पे हमारा ये आंसर आ रहा है, तो आप जल्दी से इसे नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन, और वीडियो अच्छी लग रही है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर कर देना है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या है, एग्जाम्पल 12। एग्जाम्पल 12 क्या है, find the factors of three m square plus nine m plus six. हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, इस इक्वेशन को, मतलब इस एक्सप्रेशन को फैक्टराइज करना है, ठीक है। सबसे पहले हम देखें तो इस एक्सप्रेशन को हम सिंपल बना सकते हैं। कैसे, अगर हम ध्यान से देखें यहाँ पर क्या है थ्री है, यहाँ पर क्या है नाइन, नाइन मतलब थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री, यहाँ पर क्या है सिक्स, सिक्स मतलब टू मल्टीप्लाई बाय थ्री, ठीक है, आ गया समझ में। तो हम क्या कर सकते हैं, हम तीनों में से तीनों में से थ्री को कॉमन निकाल सकते हैं, क्योंकि तीनों में ही थ्री आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, थ्री को कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पर क्या बच रहा है एम स्क्वायर, थ्री को हमने क्या किया बाहर ले लिया, तो यहाँ पर क्या बच रहा है एम स्क्वायर प्लस यहाँ पर क्या बचेगा, एक थ्री बाहर आया तो एक थ्री अभी भी है, तो थ्री एम प्लस यहाँ पर क्या बच रहा है, थ्री को बाहर लिखा तो टू अभी भी बच रहा है, तो यहाँ पर हमने टू लिख दिया, ठीक है।
तो यहाँ पर हमें ब्रैकेट में कौन सा एक्सप्रेशन मिल गया, m square plus three m plus two, ठीक है, आ गया समझ में। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्या है टू, यहाँ पर कुछ नहीं है तो यहाँ पर हम वन मानेंगे, two plus two multiply by one answer कितना आएगा, टू ही आएगा। तो टू के हम प्राइम फैक्टर्स निकाल सकते हैं क्या? बिल्कुल निकाल सकते हैं। सबसे पहले तो टू क्या है, टू प्राइम नंबर है, तो हमें पता है प्राइम नंबर्स के फैक्टर सिर्फ दो ही होते हैं, एक तो वन, एक तो वो नंबर ही, ठीक है। तो टू के जो प्राइम फैक्टर्स हैं वो क्या होंगे, वन एंड टू ही होंगे, ठीक है, आ गया समझ में। तो हमें क्या करना है, वन एंड टू को ऐसे अरेंज करना है कि हमें यहाँ पर मिले थ्री एम एंड यहाँ पर क्या मिले, टू मिल जाए मल्टीप्लाई करने पे। यहाँ पर प्लस माइनस करने पे थ्री एम मिले एंड यहाँ पर मल्टीप्लाई करने पे हमें क्या मिल जाए, टू मिल जाए, ठीक है। तो अगर हम ध्यान से देखें, अगर हम वन प्लस टू करते हैं तो आंसर क्या आएगा, थ्री आएगा, और वन मल्टीप्लाई बाय टू करते हैं तो आंसर क्या आएगा, टू, ठीक है। तो वन प्लस टू करेंगे आंसर थ्री आ रहा है, यहाँ पर क्या है, थ्री है। वन मल्टीप्लाई बाय टू करेंगे आंसर टू आ रहा है, यहाँ पर क्या है, टू, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, वन एंड टू को ही लेकर चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर थ्री एज इट इज़ रहेगा एंड ब्रैकेट ओपन, यहाँ पर क्या हो जाएगा, एम स्क्वायर प्लस, अभी सिर्फ ब्रैकेट को सॉल्व कर रहे हैं हम, ठीक है, आ गया समझ में। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन एम, क्योंकि वन और टू ले रहे हैं, ठीक है, वन एम लिखें या एम लिखें एक ही बात है। तो वन एम की जगह हम डायरेक्टली क्या लिख सकते हैं, एम भी लिख सकते हैं, ठीक है। देन उसके बाद प्लस टू एम एंड यहाँ पर क्या है, यहाँ पर प्लस टू है, ठीक है, आ गया समझ में। अब हम क्या करेंगे, ग्रुप में डिवाइड करेंगे, एक ग्रुप ये हो जाएगा, एक ग्रुप ये हो जाएगा, ठीक है, इतना आया समझ में। यहाँ पर क्या थ्री एज इट इज़ आएगा, दोनों में से, मतलब सबसे पहले ये ग्रुप ले रहे हैं तो दोनों में से हमें एम कॉमन दिख रहा है तो हम एम को बाहर लिख देंगे, ठीक है। एम को हम क्या कर रहे हैं, बाहर लिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बच रहा है, यहाँ पर एक और एम बच रहा है, यहाँ पर प्लस का साइन, यहाँ पर हमने एम को बाहर ले लिया तो कुछ नहीं बच रहा है, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, वन लिख देंगे, ठीक है। इतना आ गया समझ में। चलिए यहाँ पर क्या है, प्लस का साइन, देन उसके बाद दोनों में से हमें क्या दिख रहा है, टू कॉमन, तो टू को हम बाहर ले लेंगे, तो यहाँ पर क्या आएगा, एम एंड देन यहाँ पे प्लस का साइन, यहाँ पर टू को हमने बाहर ले लिया है तो यहाँ पर कुछ नहीं बच रहा है तो यहाँ पर हम वन लिख देंगे, ठीक है। इतना आया समझ में, एंड देन ब्रैकेट क्लोज। चलिए अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो m plus one and m plus one दोनों में क्या है, दोनों में ही कॉमन है, तो हम m प्लस वन को बाहर ले लेंगे, ठीक है। एंड देन m प्लस वन को हमने बाहर लिया तो यहाँ पर क्या बच रहा है, m, एंड यहाँ पर क्या बच रहा है, प्लस टू। तो फैक्टराइज करने पे हमारा आंसर क्या आ रहा है, three multiply by m plus one multiply by m plus two, ठीक है, आ गया समझ में। तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं, फैक्टराइज कर सकते हैं। तो आप जल्दी से इसे भी नोट डाउन कर लीजिए।
कर लिया आपने नोट डाउन? चलिए, तो यहाँ पे होती है हमारी वीडियो कंप्लीट। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी है एंड आइडेंटिटी का यूज़ करके कैसे हम फैक्टराइज कर रहे हैं ये भी समझ में आया है। वीडियो अच्छी लगी है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर करना है एंड देन फिर जाना है यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब। ये रही हमारी एप्लीकेशन, ये रही हमारी वेबसाइट एंड ये रहे हमारे टॉप कोर्सेज जो आपको प्रोवाइड कराते हैं free of cost quality education. E books and E notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड ये रहे हमारे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, Twitter, आप इन पे भी जाके विजिट कर सकते हैं एंड कर सकते हैं Magnet Brains को फॉलो। अब इससे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्या पढ़ाने वाली हूँ ये जानने के लिए करना क्या होगा, यूट्यूब चैनल पर जाके कर देना होगा Magnet Brains को subscribe. Thank you so much.